बागेगा उधर बागेगा इधर से कुछ उसको उसको प्रेंट्स कैसे हैं आप सभी स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में तो बड़ो को साधर पढ़ना चोटो को डेर सारा प्याद्स यह है संडे के दिन का यह सारा वीडियो लिया हुआ है और अब भी आज सब को है छु सब सरसा venom करें और हम यहाँ ऊपर काम कर यह नीचे से ला रहा रहा है आलु तो सारा कालू को रख रहने पलंक के अंदर और आज क्लीनिंग करने वाले हैं क्योंकि वाले है तो सब काम कर लें भीशिक होता बर रूटीन रहता है एक और यह कामानें हो पाता है हर रोज तो वीजबिच में यह करना पड़ता है तो संदे आज ही क्लिणिग कर रहresent ही पूरे घर का पूरे सारा चाहर ले शाकर लेको बाए से जाला में होगया था दो फिर दिवाल में में चिपक जाता है तो ow रहे तो लगता है और लगता है वहां से हटाना पड़ता है मगरी के जाला को और यह सबसला बांक की था यहां पर ले रही है और उसके बाद देखे शारे रुम का यहां और आप यहां पने पोछा लगा रहे हैं और आज पूरे घर में हम लगा हम लगा हांगे हमें हाथ कहिंग पूछा करेंगे क्योंकि डेली होता है खड़े खड़े पोछा हो जाता है डंटे से तो अच्छे से नहीं हो पाता है आप सब देखते होंगे यह चीज गौर करते होंगे कि किनारे दिवाल का जो वो किनारा किनारा होता है ना हर जगा वो धूल ना चिपका हुआ होता है एक लाइन सा बन जाता है डार्क डार्क जैसा वो दिखाई देता है धूल का और हाथ से ना अच्छे से वो सारा कोने कोने साफ हो जाता है तो आसंत्रास चुक्ति कातिन है तो अराम अराम से सारा क्लीनिंग करेंगेर선 नहीं ताक्री नहीं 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 जा रहते हैं और उससे पोछा करने के बाद टाइल भी क्या होता है ना प्रव जैसी खाली पर चलते हैं अ मतलब वह लट्डा जैसे होता है फिलत वह हैं नोख जयेस्टा करते हैं डिट्ब तोड़ा थोड़ा इसास होता हुटा है कि पर प prof.' तोड़ा टाइबि से हो जाता है, इसलिए हम दिंटरजन्ट नहीं, डाल रहा है और यह पकते हो जब नीचे रहा hoje इसे पे पोछा करते हैं। इसकी बहुत ही ना मुबाईल पर काम करदे करते न आँखों पे काप़ी जधा असर पढ़ रहा है लेकिन समझ में नहीं आ है क्या करें कैसे हर चीज को मैनेज करें मतलब घर का काम करना ब्लॉग बनाना सूट करना एडिट करना फिर और बहुत तरह का काम है तो अपने काम को हम छोड़ नहीं सकते हैं जैसे करना है तो उसको करना ही पड़ेगा तो कि देखिए अगर हम चैनल बनाए हैं और मेरे चैनल बनाने से हमको करीब एक साल हो गया है पूरा और एक साल हम इतना मेहिनत किया है इतना मेहनत करने के बाद अब हम छोड़ नहीn सकते हैं कोई भी आदमी इस तरह से मितलब अचानक से छोड़ नहीं सकता है अपने चैनल को क्योंकि एक चैनल जो भी बनते हैं तो उसके पीछे बहुत मेहनत करना पड़ता है बहुत ज्यादा जो वीडियो बनाती है जो ब्लॉग बनाती है हमारे सिस्टर लोग सभी को पता है कि कितना ज्यादा मेहनत है वह अच्छे से समझ सकते हैं इस बात को बहुत ज्यादा मेहनत है हर चीज को मैनेज करना और कुछ भी हो जाए चैनल को हम छोड़ नहीं सकते हैं वैसा ही कुछ रीजन हो जाए जिससे की मतलब होता है ना कि हां चलो ब्लॉग नहीं करते हैं वैसा ही लेकिन ऐसे हम नहीं छोड़ सकते हैं बहुत जादा मेहनत लगता है और उसके बाद देखें मेरा सारे रूम में हो गया था पोच्छा लगाया हुआ और इसके पापा भी आलू सारा ले आया थे आलू भी उपर हो गया सिफ्ट और अब देखिए और दुसरा काम बचा हुआ था काफी दिनों से हम ब्लॉग में बोल भी रहे थे कि यहां पर बहुत सारा बालू सिमेंट उखरता है तो सोच रहे थे परिंडियां पर सिमेंट देंगे घोल के बचा हुआ साथ थे तो सभाव नाए तो आई आज चलो कर ृदे ऑन अगो से हैं के बांध कर एकसी से अच्छा हुआ है कीत्रया नहीं कि क्लास्टिके का एक है बांध कर दिया गया था थाकि अच्छे से यह जम जाए इस पर डालेंगे इस पर बहुत ज्यादा दिक्कत होता है डेली का डेली के सुख निकलता है ना यहां से धूल और अब तो यहूं सुखाना मतलब कपड़े पर वैसे तो हम सुखाते हैं हर अनाज को लेकिन फिर भी कपड़ा भी पिछाना इस पर मुस्किल हो जा रहा है इतना ज सिमेंट का गोल अगर जम जाए अच्छे से तो क्लीन हो जाएगा यहां पर साफ लगेगा चितकन लगेगा तो यहां पैनाज पाने सुखाने में भी काफी अच्छा हो जाएगा लेकिन पता नहीं क्यों हमको लग रहा है कि यह सिमेंट खराब हो चुका है पर देखते हैं क सिमेंट क्या लग रहा है या के ऊपड़ झाहिता करने का एक ही उपाय है या तो इसके उपर घर बन जाए यह खान में फिर ऑफया यह जब तो घास दिक होने वाला नहीं हो पर घॉपर भजया दिया जाता है सिमेंट का वह वाला नहीं हुआ इसलिए इतना ज्यादा दिक्कत हो रहा है यहां पर पूरे छट पर उखड़ रहा है लेकिन अब क्या कर सकते हैं देखते हैं घर बनाना भी संभब नहीं है कि इतना ज्यादा पैसे लगा करके घर बनाए और हमको जरूरी भी है पढ़ रहा है फैमिली मेरा तो देखी रहे हैं छोटा है इतना ज्यादा बना के क्या करेंगी मतलब जतना घर बना है उतना ही किलीन करने में तो हम लोग का बहुत ज्यादा दिन भर लग जाता है तो क्या करेंगे आभी बना करके बस एक कीचन ज़रूरी है जो जो कि और देखिए अगर आज का ब्लोग आप सबको अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट से जरूर करिएगा फ्रेंट जो चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करके और बटन प्रेस कर लिजेगा और फेस्बुक पे हैं तो पेज को फॉलो कर लिजेगा तो फिर मिलते हैं आगे के आने वाले ब्लोग में यहीं पे ब्लोग का दियेंड करते हैं तब तक के लिए आप सभी हसते रहें मुस्कुराते रहें और खुस रहें बाबाई उल्में मुस्क पेजिए आप लिएए और खुस रहें बाबाई